आज हम बात करेंगे TCS का जो interim dividend मिलने वाला है उसके record date के बारे में और ये कब आपके account में आने वाला है किस दिन जो company आपके saving account या जो भी account details आपने दी है कब आएगा तो सबसे पहले आप देख सकते हैं TCS काफी अच्छा ग्रोग किया है लगबग एक साल के अंदर और काफी अच्छा bonus issue भी दिया है और अब buyback भी होने वाला है जिसकी voting process चालू है और कुछ time में इनका जो record date है buyback का वो भी आ जाएगा और अब ये 52 week high पर ही चल रहा है काफी बैतर returns यहां से यह देगा और डिवड़न भी every year यह काफी अच्छा घासा दे रहा है और अब यह जो है interim dividend इन्होंने declare किया है तो उसी के बारे में आज हम बात करेंगे तो आप देख सकते हैं इस टॉक में काफी सारी block deals भी हो रही है HDFC Securities ने 2130 का इसका target अल्रेड़ी दिया है market cap 7,54,000 के करीब है एक रुपे का face value है last time दिया था 5000% का dividend और इस time लगबग दे चुका है 2018 में 4000% का dividend interim dividend को मिला कर तो इसका मैं letter आपको दिखा देता हूं तो यह आप देख सकते हैं इनके financial results भी आये थे जो काफी बेतर आये थे और इन्होंने चार रुपे का जो है dividend declare किया है लगबग 400% on the face value और इसका जो record date है वो 18 जुलाई 2008 है तो इस दिन जो record date है उस दिन आपके demand account में होने चाहिए और जिसके पास है या जिसने अभी हाली में लिया है तो 18 जुलाई के दिन आपके demand account में होने चाहिए और उसी के बाद जो है पूरा list निकालेंगे cdsl से उसके बाद जुलाई 2018 जुलाई 25 2018 को आपके saving account में आएगा या उसी week के अंदर 25 से 30 तारीक के बीच में आपके saving account जो भी आपने account detail broker को दे रखा है उसके अंदर dividend आ जाएगा तो इसी के बारे में बताना था काफी लोग पूछ रहें कि dividend किस दिन आएगा और record date क्या है तो उसी के लिए उनके लिए वीडियो बनाया है ताकि उन्हें भी पता चल जाए कि कब इन जो है interim dividend account में आने वाला है और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करेगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेगा चले ठैंक यो